Dear students, I welcome to our educational channel Mechanical Pandit. हम लोगों ने फ्रिक्शनल डिवाइसेस में Screw Jack के ऊपर काफ़ी न्यूमेरिकल कर चुके हैं, पाइवोट बियरिंग के ऊपर काफ़ी सारे न्यूमेरिकल कर चुके हैं। उसी सीक्वेंस में ये एक हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 11। ठीक है, तो अब देखिए इसका जो है हम पढ़ते हैं, इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। A thrust shaft of shift has six collar, that means कि ये Collar Bearing का कॉन्सेप्ट है आपका, फ्लैट Collar Bearing. ये आपके पास फार्मूला है Collar Bearing का, यही मल्टी Collar Bearing है। ये वन टू थ्री यहाँ पे हमने शो किया है। इस क्वेश्चन में नंबर ऑफ कोलार कितना है, सिक्स है। न्यूमेरिकल यही है, फार्मूला भी सब स्टैंडर्ड वही है। ठीक है, तो इसी फार्मूला को यूज करते हुए जो है अभी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पे a thrust shaft ship has six collar, that means कि एन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिक्स सॉरी सिक्स कोलार हो जाएगा, six collar of six hundred M M external diameter, that means कि आपका आर वन इसको हम एक्सटर्नल ले लें सिक्स हंड्रेड और are to कितना है three hundred M M internal diameter. The total thrust from the propeller is hundred kilo newton, ठीक ना। That means इसकी लोड कितना है आपका हंड्रेड किलो न्यूटन। ठीक है, if the coefficient of friction mu जो है जीरो पॉइंट वन टू है and the speed of the engine is ninety R P M, find the power absorbed in friction at the thrust block, ठीक है ना, assuming uniform pressure and uniform wear. तो अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन बहुत ही आसान है। ये देखिए यूनिफॉर्म प्रेशर के इक्वेशन है और यूनिफॉर्म वियर के। तो यूनिफॉर्म प्रेशर के फॉर, अब यहाँ लिख सकते हैं फॉर यूनिफॉर्म प्रेशर, क्योंकि पावर का क्या होता है two pi N T upon sixty. तो पहले टी तो हम निकालें क्योंकि एन तो दिया हुआ है, तो टी हम दोनों के लिए निकाल लेते हैं। फॉर यूनिफॉर्म प्रेशर के लिए टॉर्क क्या होता है, ये देखिए दिया हुआ है two by three mu W और आर के जगह पे ये हम अब डायरेक्ट रख रहे हैं, ये R one Q minus R two का Q upon R one square minus R two का स्क्वायर, यही होगा। ये देखिए टू बाई थ्री म्यू कितना है जीरो पॉइंट वन टू और डब्लू कितना है दोस्त हंड्रेड किलो न्यूटन और आर वन कितना है आपका सिक्स हंड्रेड, सॉरी डायमीटर था या रेडियस था, एक बार क्वेश्चन थोड़ा हम देख लें for better clear. External diameter दिया है तो सॉरी डायमीटर सिक्स हंड्रेड है, तो ये हो जाएगा आपका थ्री हंड्रेड और ये हो जाएगा वन फिफ्टी। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा थ्री हंड्रेड का क्यू माइनस वन फिफ्टी का क्यू अपन थ्री हंड्रेड का स्क्वायर माइनस वन फिफ्टी का स्क्वायर। ठीक है, इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ये आपको टॉर्क जो है निकल करके आएगा ट्वेंटी एट हंड्रेड न्यूटन मीटर। ठीक है ना, तो यहाँ पे पावर निकालेंगे आप, power lost in Friction, तो क्या हो जाएगा P equal to two pi N T upon sixty. तो यहाँ पे टू पाई एन कितना है नाइन्टी अपन सिक्सटी और टी कितना है ट्वेंटी एट हंड्रेड। यहाँ पे आपका पावर निकल करके आ गया twenty six point four kilo watt, twenty six point four kilo watt ये आ गया। फॉर यूनिफॉर्म वियर, ठीक है ना, फॉर यूनिफॉर्म। अब सेकंड कंडीशन क्या है, यूनिफॉर्म वियर का। अब यूनिफॉर्म वियर में आपके पास ये फार्मूला है, देखिए torque equal to mu W और ये R one plus R two by two, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए सारी वैल्यू आपको मालूम है, म्यू का वैल्यू दिया हुआ है, कितना दिया है zero point one two, zero point one two into W कितना दिया है hundred kilo newton ten to the power three, और ये R one in plus R two, R one plus R two कितना है। अच्छा यहाँ पे ध्यान रखिएगा ये ten to the power minus three भी हुआ है, ठीक है ना, ये हमने डायरेक्ट ले लिया है, लेकिन क्योंकि ये एम एम में है तो एक आर बचेगा। यहाँ भी ten to the power three, R one कितना है three hundred plus one fifty, three hundred plus one fifty by two, और ये ten to the power minus three भी जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये टॉर्क आपका जो है निकल करके आएगा ट्वेंटी सेवन हंड्रेड न्यूटन मीटर। जब ट्वेंटी सेवन हंड्रेड न्यूटन मीटर क्या निकल करके आ गया टॉर्क, तो यहाँ पे आप पावर निकाल सकते हैं two pi N T upon sixty same. तो यहाँ पे ये टू पाई एन नाइन्टी है दिया हुआ है, एन नाइन्टी देखिए यहाँ पे एन नाइन्टी जो है दिया हुआ है, और टॉर्क आपने कितना निकाला अभी किसके लिए, यूनिफॉर्म वियर के लिए ट्वेंटी सेवन हंड्रेड अपन सिक्सटी। तो यहाँ पे आपका पावर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव किलो वाट, यहाँ पे ये आ गया ट्वेंटी फाइव किलो वाट, ठीक है दोस्त। ये यूनिफॉर्म प्रेशर और यूनिफॉर्म वियर, तो ये आपने देखा कि यूनिफॉर्म प्रेशर में पावर लॉस्ट क्या है, ज़्यादा है, और यूनिफॉर्म वियर में पावर लॉस्ट कम है, ठीक है। तो ये भी एक जो है कॉन्सेप्ट याद रखिएगा। तो ये था हमारा question number second, sorry question number eleven, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व लेंगे। तब तक के लिए आपको धन्यवाद and share this video with your classmate also.